Alovera घृत कुमारी एक आयुर्वेदा की ऐसी औषधि है जो cosmetic world में सबसे ज़्यादा यूज़ होती है। मार्केट में कई सारी चीज़ें अवेलेबल है जो एलोवेरा से बनाई जाती है, जैसे कि soap, shampoo, creams, lotion, oil, moisturiser, जिसके अंदर बहुत ही कम मात्रा में एलोवेरा डाला जाता है। आप खुद सोचो, अगर वो कम मात्रा में डाला हुआ एलोवेरा आपके स्किन के ऊपर थोड़ा बहुत इफेक्ट दिखाता है, तो इसकी जगह पे अगर हम फ्रेश एलोवेरा का यूज़ करें तो, तो हमें कितने सारे बेनिफिट देखने को मिलेंगे। काफ़ी लोग बोलते हैं कि हमने काफ़ी टाइम तक एलोवेरा का यूज़ किया, लेकिन हमें कोई भी उसके बेनिफिट दिखने को नहीं मिले। इसके पीछे का रीज़न आप जानते हो? जब एलोवेरा दो साल का होता है तो उसमें फ्लावरिंग आना शुरू हो जाती है और तभी वो मैच्योर हो जाता है, और इसी टाइम जो एलोवेरा के गुण है वो कहीं गुना बढ़ जाते हैं। आपने जो भी एलोवेरा का यूज़ किया, अगर वो दो साल से छोटा प्लांट था तो डेफिनेटली आप उसका कितना भी यूज़ करो आपको उसका रिजल्ट मिलेगा ज़ीरो। एलोवेरा एक ऐसी औषधि है जिसको अगर रेगुलर कुछ टाइम तक स्किन के ऊपर, हेयर के ऊपर लगाया जाए तो स्किन से जुड़ी जितनी भी प्रॉब्लम्स है, हेयर से जुड़ी जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो ख़त्म कर देगा। एलोवेरा को आप कंटिन्यू एक महीना लगाते रहो, आपको एक महीने बाद आपके स्किन के ऊपर, आपके हेयर के ऊपर बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट दिखेगा। हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरी चैनल Mr Therapist में। मैं हूँ Jerry Patel, I am a therapist. I am doing hijama and cupping therapy, leech therapy, Agnikarma, Nasya Karma, नाड़ी पैथी एंड शंख प्रक्षालन। एलोवेरा को यूज करने से पहले हम उसको काट के आधे या फिर एक घंटे के लिए ऐसे खड़ा रख देंगे। आप देखोगे कि उसके अंदर से एक येलो कलर का लिक्विड निकलेगा जो पॉइजन होता है। अगर इस पॉइजन को आपने अपनी स्किन के ऊपर लगाया तो आपको इरिटेशन होगा, इचिंग होगी और पिंपल्स भी हो सकते हैं। जब पीले कलर का लिक्विड पूरी तरह से निकल जाए तो उसके बाद हम एलोवेरा का यूज करेंगे। एलोवेरा के दोनों साइड के कांटों को निकालने के बाद हम जो ऊपर की स्किन है उसको भी हटा देंगे और उसके बाद हम एलोवेरा का यूज करेंगे। फेस के ऊपर एलोवेरा लगाने से पहले आप अपने फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर लें और इसी तरह से एलोवेरा को पूरे फेस पे अप्लाई करें। एलोवेरा को अच्छी तरह से लगाने के बाद आप हल्के हाथों से अपने फेस को मसाज करें। एलोवेरा में कुछ ऐसे एंजाइम्स पाए जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज पाई जाती है। उसके अलावा विटामिन ए, विटामिन सी भी पाए जाते हैं जो एक्ने, ड्राई स्किन, काफ़ी सारी स्किन की प्रॉब्लम को ख़त्म करने के लिए सक्षम है। एलोवेरा नेचुरली हमारी स्किन में कोलेजन को बढ़ाता है, जो हमारी स्किन की इलास्टिसिटी को बढ़ाने में हेल्पफुल होता है। इवन ये एजिंग के साइन को भी दूर रखता है। एलोवेरा में एलोइन नाम का एक कंटेंट पाया जाता है जो नेचुरली हमारी स्किन को लाइट बनाने का काम करता है। इवन जो लोग परेशान हैं हाइपर पिगमेंटेशन से, तो पिगमेंटेशन के जो दाग धब्बे हैं उसको लाइट करने में भी यह बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा।
एलोवेरा में कई एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जिसमें बीटा कैरेटीन, विटामिन ई भी शामिल है, जो हमारी त्वचा को प्राकृतिक रूप से मजबूत एंड मुलायम बनाने का काम करता है एंड साथ ही हमारी स्किन को मॉइस्चर रखता है। एलोवेरा हमारे स्किन के ऊपर रहे दाग धब्बों को दूर करता है, हमारे स्किन के डैमेज टिश्यू को रिपेयर करता है, स्किन की ड्राइनेस, स्किन पे डलनेस को ख़त्म करता है और साथ ही स्किन को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनाने का काम करता है। एलोवेरा हमारे स्किन पे आने वाली झुर्रियों को दूर करता है, यह हमारी स्किन को लिफ्ट करने का काम करता है एंड ये हमारी स्किन को बहुत ही ज़्यादा टाइट बनाता है। एलोवेरा को फेस पे लगाने के बाद आप उसको एक घंटे के लिए छोड़ दो। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप उसको एक घंटे बाद वॉश कर सकते हो, या फिर आप एलोवेरा को रात को लगा के उसको पूरी रात भी रख सकते हो। एलोवेरा को हेयर पे लगाने से पहले आप अपने हेयर को अच्छी तरह से वॉश कर लें और उसको अच्छी तरह से सुखा लें। अगर आपके हेयर बहुत ही ज़्यादा ऑयली है तो ये एलोवेरा आपके हेयर के ऊपर बिल्कुल भी काम नहीं करेगा। जब भी आप एलोवेरा को सर पे लगाएं तो एक चीज़ का ध्यान देना कि सबसे ज़्यादा जो एलोवेरा का जेल है आपके स्काल्प के ऊपर लगना चाहिए। जितना ज़्यादा एलोवेरा जेल आपके स्काल्प के ऊपर लगेगा उतने ही आपके हेयर रूट से स्ट्रांग होना शुरू हो जाएंगे। एलोवेरा के अंदर प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं जो हमारी स्काल्प की डैमेज कोशिकाओं को रिपेयर करने का काम करते हैं, जिसकी वजह से हमारे हेयर फॉलिकल्स है उसकी जो हेल्थ है वो इम्प्रूव हो जाती है, जिसके कारण हमारे हेयर की लंबाई बढ़ती है, हेयर फॉल खत्म होता है, साथ ही हेयर को रिग्रोथ करने में भी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। एलोवेरा हमारे डैमेज हेयर को रिपेयर करता है, दो मुहे बाल की प्रॉब्लम को ख़त्म करता है, हेयर की फ्रीजीनेस, ड्राई हेयर की प्रॉब्लम को ख़त्म करता है और साथ ही ये हमारे हेयर को बहुत ही ज़्यादा मजबूत, Shiny एंड घना बनाने का काम करता है। ये हमारे हेयर के वॉल्यूम को बढ़ाता है। स्काल्प में रहे फंगल इन्फेक्शन जैसे कि खुजली आना, सोराइसिस, डैंड्रफ या फिर छोटे मोटे दाने हैं तो उसको भी एक ख़त्म करता है। जब एलोवेरा पूरी तरह से ड्राई हो जाए तो फिर आप नॉर्मल पानी से अपने हेयर को वॉश कर सकते हो। एलोवेरा एक ऐसी औषधि है जिसको आप एक महीने के बच्चे को भी लगा सकते हो। अच्छे रिजल्ट्स के लिए आप इस प्रयोग को कंटिन्यू एक महीना करें। स्किन से जुड़ी, हेयर से जुड़ी जितनी भी प्रॉब्लम्स है उन सभी को ये खत्म कर देगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।